खुशी नगर की फाजिल नगर वदान सभा सीट से सपप प्रत्याशी पूर्व मंत्री सौमी प्रिसाद मौरे के बेटे अशोक मौरे के विरुद विशुन पुरा थाने में आदर्स आचार सहिंता के उलंगन का मुकदमा दर्श किया गया है और वो और फ्लाइंग स्कॉर्ड के टीम अभी गिरफदारी की सूचना बिलकुल गलत है एक सूचना शाम को मिली थी जो फाजिल नगर के समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के बेटे द्वारा पैसा बाटा जा रहा है और प्रचार प्रसार किया जा रहा है जिस शिकायत पे तटकाल मौके पे टीम गई थी और वहां पे तीन गाडियां और साथाट लोग पाए गए थे और उनके बेटे को पूस्ताश के लिए ताने पे लाया गया और जो यह क्लियर वाइलेशन है यह किस परिस्तिती में वहां पाएगे यह वहां की वोटर भी नहीं है और क्या तो गुशिनगर में स्वामी प्रसाद मौरे के बेचवे के खिराफ केस दर्श कर लिया गया है आचार सहिता के उलंगन के आरोप में यह मामला दर्श किया गया है तो आपको बताते चलें अशोग मौरे को जिले से बाहर बेच दिया गया और सक्त हिदायत दी गई जब तक चुनाफ संपन नहीं हो जातें तो अशोग मौरे अथब तक जिले के अंदर प्रवेश नहीं करेंगे चुनाफ होने तक जिले में नहीं प्रवेश करेंगे अशोग मौरे अकुशिनगर में स्वामी प्रिसाद मौरे के बेटे के खिलाफ केस दर्श किया गया है आचार सहीता के उलंगन के मामले में केस दर्श किया गया है और साफ तोर पर पुलिस ने रायत भी दे दिये कि जब तक चुनाफ संपन नहीं हो जवाते तब तक अश्चोक मौरे जुल के बाहर ही रहेंगे जुले के अंदर प्रवेश वो नहीं करेंगे तो जैसे ज्यसे ऑउताप्रदेश के साथवे चरन के चुनाव करीब आ रहे हैं ऐसे ऐसे में पाचियां चुनाव प्रिशार में जुट चुकी है और कल रात स्वामी प्रिशाद मौरे के बेचे के खिलाफ केस दर्श किया गया है आचार सहिता के उलंगन के मामले में ये केस दर्श किया गया है और अश्योक मौरे को सक्त हिदायत भी दे दी गई है कि जब तक चुनाव संपर नहीं हो जाते हैं अश्योक मौरे जुले के अंदर प्रवेश नहीं करेंगे